भंडारा जिले के अंतर्गत आने वाला गोसेखुर्द डैम भंडारा गोंदिया सहित अन्य जिलों के किसानों के लिए वरदान है, लेकिन इस डैम का बैकवाटर का पानी जमा रहने से मौदा तहसील अंतर्गत आने वाले कोटगांव के किसानों के खेतों में पानी घुसने से इन किसानों की फसलें पानी के नीचे आने से काफी आर्थिक नुकसान हुआ है। इससे अब किसान संकट में आ गया है।
गोसेखुर्द डैम का पानी हर साल खेतों में जमा रहने की वजह से किसानों ने फसल की उगाई कैसे करना यह बहुत बड़ा प्रश्न किसानों के सामने है। इन किसानों ने जल संपदा विभाग से सवाल किया है कि हर साल हो रहे नुकसान का एक तो सरकार द्वारा जल्द से जल्द मुआवजा नहीं दे रही, बची हुई खेती का अधिग्रहण जल संपदा विभाग करता नहीं है। गोसेखुर्द डैम का जलस्तर हर साल बढ़ने से कोटगांव व अन्य गांवों के खेतों में इस डैम का पानी घुसकर फसलों को नुकसान पहुंचता है। सरकार द्वारा इस गंभीर समस्या की तुरंत जांच और पंचनामा करके किसानों को मुआवजा देने की मांग भी क्षेत्र के किसानों ने जल संपदा विभाग व महाराष्ट्र सरकार से की है। इसके पूर्व 35 साल पहले गोसेखुर्द डैम के पानी की वजह से भंडारा और Nagpur जिले के कुछ गांवों को काफी क्षति पहुंचती थी। उस समय इन गांवों का अन्य जगह पर पुनर्वसन किया गया। गांव का पुनर्वसन तो किया गया, लेकिन इन पुनर्वसित गांवों की समस्या जस की तस रही। कोटगांव सहित अन्य गांव के आजू बाजू के खेतों में धान, गन्ना, गेहूं, चना, तुअर आदि की खेती की जाती है। इस गोसेखुर्द डैम का जलस्तर बढ़ने से और बैकवाटर थम जाने से इन गांवों की ओर आने से फसलें पानी में बह जाती है। किसानों को नुकसान भी हो रहा है। जिन किसानों की फसल काटने योग्य थी वह अब काटना मुश्किल हो रहा है। इन पीड़ित किसानों को मुआवजा देने और कोटगांव का जल्द से जल्द पुनर्वसन करने की मांग की जा रही है।